पौष कृष्ण पक्ष की एकादशी को सफला एकादशी कहते हैं। यह एकादशी कल्याणकारी और सफलता देने वाली है। सफला एकादशी का दिन भगवान विष्णु को समर्पित है और इस एकादशी के देवता भगवान विष्णु हैं। सफला एकादशी का व्रत करने से सारे पाप धुल जाते हैं और अगले जन्म में भी आपका जीवन खुशियों से भरा होगा। जिस प्रकार नागों में शेषनाग, पक्षियों में गरुण, यज्ञों में अश्वमेघ यज्ञ, नदियों में गंगोत्री, ग्रहों में चंद्रमा और देवताओं में भगवान विष्णु श्रेष्ठ हैं, उसी प्रकार सभी व्रतों में एकादशी का व्रत श्रेष्ठ माना गया है। जो भक्त एकादशी का व्रत सदैव रखते हैं, वह भगवान विष्णु को अति प्रिय हैं। केवल एक एकादशी के व्रत से ही पाँच हज़ार वर्षों की तपस्या का पुण्य प्राप्त हो जाता है। सफला एकादशी की व्रत कथा इस प्रकार से है। युधिष्ठिर ने भगवान श्री कृष्ण से पूछा, भगवान, पौष मास के कृष्ण पक्ष की एकादशी की महिमा के बारे में कृपया करके मुझे बताएँ। इस एकादशी का क्या नाम है और इस दिन किस देवता की पूजा होती है और यह किस प्रकार किया जाता है, मुझे विस्तार पूर्वक कहें। तब श्री कृष्ण ने युधिष्ठिर से कहा, हे राजन, पौष मास के कृष्ण पक्ष की एकादशी सफला एकादशी है, अतः तुम इसका महत्व ध्यानपूर्वक सुनो। चंपावती नामक नगर में महेशमती नाम का एक राजा था। उसके चार पुत्र थे और बड़े बेटे का नाम लुम्पक था। लुम्पक बहुत ही दुष्ट और महापापी था। वह हमेशा भगवान विष्णु के अधिकार को लेकर प्रश्न करता रहता था, दूसरों की निंदा करता था, वैश्याओं के यहाँ जाकर अपने पिता के धन को व्यय करता था, पर स्त्री गमन करता था। उसके इन कुकर्म और अत्याचारों से प्रजा बेहद दुखी हो गई थी और राजा भी स्वयं लुम्पक के इस व्यवहार से परेशान हो गए थे और उसने लुम्पक को अपने महल से निकाल दिया। महल से निकाल देने के पश्चात लुम्पक जंगल में जाकर रहने लगा, लेकिन लुम्पक के आचरण में कोई भी सुधार नहीं आया। लुम्पक रात्रि में नगर आता और चोरी, लूटपाट और अन्य बुरे कर्म करता था। वह पशु पक्षियों को मारकर उनका कच्चा मांस खाने लगा था और लुम्पक ने अपना घर बरगद के पेड़ के नीचे बना लिया था। बरगद का वह वृक्ष देवताओं का प्रिय था। एक दिन लुम्पक बहुत गंभीर रूप से बीमार पड़ गया। उसके पास पहनने के लिए वस्त्र नहीं थे और लुम्पक ठंड से मूर्छित हो गया। बड़ी मुश्किल से रात बीती, सूर्योदय हुआ और दोपहर में लुम्पक बड़ी हिम्मत करके उठा, परंतु ज्वर से पीड़ित होने के कारण वह शिकार करने में असमर्थ था, जिस कारण उसने कुछ फल इकट्ठे किए और भगवान विष्णु का स्मरण करके खा लिए।
बीमार और ठंड के कारण लुम्पक रात भर सो ना सका। उसके हाथ पैर ठिठुरने लगे और इस प्रकार अनजाने में निराहार व्रत और रात्रि जागरण के कारण लुम्पक से सफला एकादशी का व्रत पूर्ण हो गया और भगवान विष्णु उससे प्रसन्न हो गए। और द्वादशी के अगले दिन प्रातः काल को एक दिव्य सुंदर रथ लुम्पक के सामने आकर खड़ा हो गया और आकाशवाणी हुई, हे राजकुमार, सफला एकादशी के व्रत के प्रभाव से तुम्हारे सारे पाप नष्ट हो गए हैं। अब अपने राज्य वापस लौट जाओ और सारे सुख भोगो। लुम्पक अपने पिता के पास वापस गया और अपने पिता को सारी बात बताई। उसके पिता ने लुम्पक को गले से लगा लिया। लुम्पक का विवाह एक सुंदर कन्या से संपन्न हुआ और उसके घर में एक पुत्र का जन्म हुआ। लुम्पक ने अपने राज्य का सुख भोगा और सफला एकादशी के प्रभाव से लुम्पक को पृथ्वीलोक का यश और परलोक में मोक्ष की प्राप्ति हुई। सफला एकादशी व्रत की पूजन सामग्री इस प्रकार से है। श्री विष्णु जी का चित्र या फिर मूर्ति, पुष्प, पुष्पमाला, नारियल, सुपारी, बिजोरा नींबू, जमीरा नींबू, अनार, आंवला, लौंग, बेर, ऋतुफल, धूप, दीप, घी, पंचामृत, अक्षत, तुलसी दल, चंदन मिष्ठान। सफला एकादशी व्रत की विधि इस प्रकार से है। प्रातःकाल उठकर नित्य क्रम से निवृत्त होकर स्नान करें, स्वच्छ वस्त्र धारण करें, भगवान विष्णु का पूजन करें, माथे पर श्रीखंड चंदन अथवा गोपी चंदन लगाएँ, कमल अथवा वैजंती फूल, फल, गंगाजल, पंचामृत, धूप, दीप सहित लक्ष्मी नारायण की पूजा एवं आरती करें। दिन भर भगवान विष्णु का स्मरण करते रहें। सूर्यास्त से पहले फलाहार करें, नमक का सेवन बिल्कुल भी ना करें। सारी रात भगवान का जागरण एवं भजन कीर्तन करें। एकादशी में रात्रि के जागरण पर जो फल प्राप्त होता है वह हजारों वर्ष की तपस्या करने के बाद भी नहीं मिलता। द्वादशी के दिन सुबह उठकर स्नान करें। भगवान विष्णु की पूजा के पश्चात ब्राह्मण को भोजन करवा, पंडितों को अन्न और धन की दक्षिणा दें। सफला एकादशी के दिन गर्म वस्त्र और अन्न दान करना विशेष शुभ माना गया है। दक्षिणा देकर विदा करने के पश्चात भोजन करें।
सफला एकादशी के दिन धन और समृद्धि के लिए लक्ष्मी जी और भगवान श्री हरि की पूजा करें। माँ लक्ष्मी को सौंफ और भगवान विष्णु को मिश्री अर्पित करें। पूजा के पश्चात ओम ह्रीं श्री लक्ष्मी वासुदेवाय नमः का जाप 108 बार करें और सौंफ और मिश्री को एक साथ रखें और रोज इसे सुबह प्रसाद के रूप में ग्रहण करें। सफला एकादशी के दिन दीपदान ज़रूर करें। इस प्रकार की अन्य व्रत कथाएँ, उपाय जानने के लिए हमारा चैनल Vastu shastra सब्सक्राइब करें। नमस्कार।